कोरोना महामारी से तो दुनिया बुरी तरह जूझ रही है, लेकिन इसी बीच एक और महामारी ने दस्तक दे दी है। दरअसल कॉन्गो देश में एक और भयानक महामारी फैलना शुरू हो गई है। डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के पश्चिम शहर में इस बार ये बीमारी फैल रही है। इस बीमारी को लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्रमुख ने भी पुष्टि की है। रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के पश्चिम शहर में इस बीमारी के कारण चार लोगों की मौत हो चुकी है, वहीं दो लोगों का इलाज जारी है। दरअसल कॉन्गो के पश्चिम इलाके में स्थित बांडाका शहर में ebola महामारी फैलना शुरू हो गई है। इससे पहले साल 2018 में कॉन्गो का सिर्फ पूर्वी इलाका ebola से प्रभावित था। अब जिस बंडाका में ये महामारी फैलना शुरू हुई है वो एक व्यापारिक शहर है। पंद्रह लाख की आबादी वाला बांडाका शहर कॉन्गो नदी के किनारे बसा है। बांडाका शहर पूर्वी इलाके में बसे शहर उत्तरी कीवू शहर से करीब 1000 किलोमीटर दूर है। उत्तरी कीवू शहर युगांडा की सीमा के पास है। यहाँ पर फैले ebola की वजह से अब तक 2200 लोग मारे जा चुके हैं। साल 1976 में कॉन्गो में ebola का पहला संक्रमण फैला था। उसके बाद से पिछले चवालीस सालों में ebola ने कॉन्गो देश में 11 बार हमला किया और हजारों लोगों को मौत की नींद सुला चुका है। ebola virus की वजह से इंसानों को हेमोरेजिक फीवर आने लगता है। इसके बाद मरीज को लगातार उल्टियां होती है और वो डायरिया का शिकार हो जाता है। ebola के अलावा कॉन्गो इस समय मीजल्स और कोरोना वायरस का भी सामना कर रहा है। यहाँ मीजल्स के करीब 6000 लोगों की मौत हुई है और वहीं कोरोना से करीब 3000 लोग संक्रमित हैं और इकहत्तर लोगों की जान जा चुकी है। कॉन्गो के स्वास्थ्य मंत्री इटेनी लोगोडो ने बताया कि बहुत जल्द बांडाका शहर में वैक्सीन और दवाइयां भेज रहे हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.